ये सारे नियम आपको बतादें राजके कला महा विद्याले के छातर संग अध्यक्ष से जुड़ा हुआ ये मामला है छातर संग अध्यक्ष मनीश सामरिया ने ट्रैफिक नियमों की जमकर यहां धज्जियां उड़ाई हैं छातर संग चुनाव में जीत मिलते ही नियम काइदे भूल गए हैं गाडियों के काफले के साथ लाल बत्ती लगी गाड़ी में सवार होकर कॉलेज पहुँचे थे छातर संग चुनाव जीतने के बाद पहली बार कॉलेज आने के बाद ये पूरा ड्रामा नजर आया है और तमाम जानकारी के साथ जी मीडिया समवादाता हिमानशु जुड़ गए हैं मानशु छातर संग चुनाव में जीत मिलते ही ऐसा क्या हो गया कि सारे नियम कानून ताक पर रख दिये गए देखिए ये तस्वीरे लाइव हैं और एक्स्कुलूजिव हैं सिर्फ और सिर्फ जी राजस्तान पर देखिए मनीश सामरिया है जो लालबत्ती के साथ में गवर्मेंट कॉलेज राजकिये कला महा विद्याले पर पहुँचे हैं और फिलाल ये तस्वीरे सिर्फ और सिर्फ जी राजस्तान सबसे पहले पहुचा रहा है मनीश ऐसा क्या हुआ कि आपको ये सारी नियम कानून तोड़ने पड़ गए आप जीतने के बाद पहली बार कॉलेज पहुचे हैं आखिर लालबत्ती का यूज किया जबकि आपको पता है कोट का स्ट्रिक्ट है कि आप लालबत्ती का प्रियोग नहीं कर सकते हैं क्या कि बना है और बबत्ती के लिए मैं जिना के लिए लालबत्ती लगा सबस्ता है क्या अब पहलिए। सब्सक्राइब दिखाएंगे दिखाएंगे यहां पर लगा हुआ है लालबत्ती के साथ में आप आप देखिये गाड़ी यह कापला है साइरन की आवाज आपको यहां पर सुनाई दे रही होगी और यह तस्वीर है जैसा कि मैं आपको बता रहा हूं कि सिर्फ जी राजस्तान सबसे पहले हमारे तमाम दर्शकों तक पहुचा रहा है चात्र संग चुनाव के दौरान कितनी गहमा गहमी हमने देखी लेकिन देखी हिवांशू बड़ा सवाल यहां पर यह भी उड़ता जिस तरीके से मनीश ने कहा भी कि मुझे 8000 चात्रों ने चुनकर पहुचाया है जब यदि चात्र संग के अध्यक्षी नियमों की धज्जिया उड़ाएंगे तो उन चात्रों से क्या पेक्षा करेंगे बिल्कुल यह कॉलेज केमपस के अंदर की भी तस्वीर दिखा रहे हैं मनीश अमरिया कॉलेज केमपस के अंदर एंटर कर चुके हैं और एंटर करने के साथ में आप देखिए कि कॉलेज केमपस में जैसा कि उन्होंने कहा कि हम हमारे जो टीचर्स हैं हमारे जो प्रोफेसर आप लोग आए हैंगा कि अप लोग आए हैं आपको नहीं लग दई भी नियम तूड़ दी आप लेगिन शातनां की Ebz को देखते हुए आज उसको क्यालते हैं चाट संगाद डेक्स को लालबती लगा क्या नहीं पड़ा क्योंकि जब उन्होंने मत किया था तो उस टायम बोला था कि हमें एक चात्र नेता चीए एक हमारे बीच का ईसा छात्र नेता चीए जो हमारे हर परिश्टति में खड़ा र महाविद्याले का जाता है लगाता है हम जो इलेक्सन की रिपोर्टिंग कर रहे थे तो हम बता रहे थे कि छातरसंग चुनाव की अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा गहमा गहमी होती है राज की अकला महाविद्याले में और संबाग का सबसे बड़ा महाविद्याले होता ह बाना जाता है कि तमाम जो राजनिती की धूरी जहां से गूमती है वो चातरसंग चुनाव के दौरान सबसे पहले वो यहीं से गूमती है और ज्यादा तर अगर कोटा के लीडर्स की बात की जाए तो वो यहीं से ही बन करके निकले हैं और ऐसे में यहां के चातरसंग की जो क तोटा और फिलाल यहां पर देखिए यह तस्वीरें अब केम्पस के अंदर जो स्टाफ है जो टीचर्स है उनके पास में मुनीजा मर्या जा रहे हैं उन से मिलने के लिए जा रहे हैं और कॉलेज केम्पस में अपने तमाम समर्थक आप अंदर पहुंच रहे हैं लेकिन हिमान्शू सवाल यहां लगतार बरकरार है जिस तरीके से आपने बाद भी कि उन्होंने उसको कुबूल भी किया कि हां हमने नियम कानून तोड़े हैं लेकिन बड़ा सवाल यहां पर यह भी है जिस तरीके से छात्रसंग के अध्यक्ष यह हैं यदि यह ऐसे काम करेंगे तो जो और छात्र है वो भी इनके पत्चिन्हों पर चलेंगे या उनके मन में यह भी रहेगा कि जब छात्रसंग अध्यक्ष ने नियम कानून तोड़े उन पर कोई कारेवाई नहीं हुई यह भी यहां पर बड़ा सवाल है देखिए गलत को हमेशा गलती कहा जाता है उसकी जो परिवाचा है वो निश्वत तोर पर एक ही होती है और फिलाल जब यह तस्वीरे हम देख रहे हैं और सबसे बड़ी बात यह कि आपका लीडर जैसा कि आपने कहा कि हम मैं 8000 जो चात्र हैं उनका प्रतिनिदी हूं 8000 च वो आपके कॉलेज से हैं उन्हें बी इसी तरह का बल्यां हो मिलता है और कहीं न कहीं वह वह भी जुनियम तोडने के लिए प्रेरित होते हैं तो अपने आप में आपका जू सवाल वाजिभ है और बात भी बाजिब हैं अभी फिलाल ये मनिस्तामरिया, जो कॉलेज प्रसासन है, उसके प्रोफेसर इसे मिल रहे हैं उनका आशिरवाद लेने के लिए यहाँ पर आए हैं और फिलाद तश्वीरे भी दिखाएंगे कि मनीशा मरिया यह पहली बार आ यहाँ पना है आपने वताया कि आपके टीचर्स हैं उनका अशिरवाद की लेने लिए आपके टीचर्स का अशिरवाद लूआ और उन्होंने शिक्सा भी दिए हमें आगे बढ़ने के रहा भी उनका जो आशिरवाद है वो यहाँ पर लिने के लिए पहुंचे हैं बिल्कुल हिमाशू हम तरसी वी लगता दर्शकों को दिखा रहे हैं लेकिन देखे भी आपने कहा भी जो गलत है वो गलत है इसमें भावनाओं का मतलब मुझे नहीं लगता है कि आप भावनाओं वाल की जानकारी है या नहीं है जी अपना सवाल दुबारा दो रहा है हिमांशु मेरा कहना ये था कि जी तरीके सभी आपने जिक्र भी किया तो गलत तो गलत ही होता है चाहे वो कोई भी करें गलती तो गलती ही होती है और अभी उन्होंने बताया भी वो सिक्षकों का देखिए इसको लेकर के हम कॉलेज जो प्रिशासन है उनसे भी बात करेंगे लेकिन फिलाल जो प्रोफेसर्स हैं वो यहाँ पर नजर नहीं है देखिए मैं कोशिस करूँगा कोशिस करूँगा यहाँ पर आप कोशिश करिए आप उनसे बात करने की कोशिश करिए और इस पर हम आपसे अपडेट भी आगे चल कर लेंगे बहुत बहुत आपका फिलहाल है शुक्रिया तमाम जानकारी साचा करने के लिए और चलिए आगे बढ़ते हैं